विश्व के वितरण के बारे में इस व्याख्यान में देखेंगे। व्याख्यान श्रृंखला 28 में हम ये देखेंगे कि जैसे कि आपको विदित है कि जो भूकंप है वो हमारी पृथ्वी के प्रत्येक भाग में लगभग आता ही है, क्योंकि पृथ्वी के कहीं भी आंतरिक भाग में या भूमि स्खलन से कहीं भी हलचल होती है तो उसका कंपन महसूस होता है और उस कंपन के आधार पर विश्व के अनेक भागों में भूकंप उत्पन्न होते हैं। विश्व में अगर हम इसको देखेंगे, भूपटल का मुख्यतः जो संबंध है वो प्लेट विवर्तनी की या विवर्तनिक कारणों से जो भूपटल के कमज़ोर अव्यवस्थित भाग पाए जाते हैं वो भूकंप से ज़्यादा प्रभावित होते हैं या भूकंप के वो मुख्य केंद्र हैं। इस दृष्टि से भूकंप का विश्व में 50% भूकंप है। जितने भी नवीन मोड़दार पर्वत श्रृंखलाएं हैं या यानी कि वलित पर्वत श्रृंखलाएं हैं, चाहे आल्प्स हो, चाहे हिमालयन हो, चाहे रॉकीज हो, एंडीज हैं, ये नवीन मोड़दार पर्वत श्रृंखलाएं हैं और इनके कारण से भूकंप पर्वत निर्माण की क्रिया के लगातार चलते रहने के कारण से इसमें यहाँ पर विभिन्न प्रकार की आंतरिक हलचलें चलती हैं और चलने के कारण से यहाँ पर भूकंप के भाग अस्थिर व कमज़ोर होते हैं। उसके बाद में अगर हम इसका दूसरा जो यहाँ पर ये मतलब 50% भूकंप उन्हीं भागों में आते हैं। दूसरा प्रमुख भाग वो है 40% भूकंप महाद्वीप तथा महासागरों के मिलन बिंदु अर्थात महाद्वीपीय मग्न ढाल पर पाए जाते हैं, क्योंकि इनकी दरारों के द्वारा जल आसानी से रिसकर भूगर्भ में पहुंच जाता है और तापमान की अधिकता के कारण से जो जल है वो वाष्प में बदलकर उसमें वो धक्के लगाता है पृथ्वी की सतह के ऊपर, तो भूकंप उत्पन्न होते हैं। तीसरा जो जहाँ पर जहाँ भी ज्वालामुखी पाया जाता है वहाँ भूकंप उद्गारित होते हैं। फिर चौथा जो है, जो दरार या भूपटल भ्रंश की क्रिया जिन भागों में सक्रिय रहती है, जैसे नर्मदा ताप्ती है या रिफ्ट वैली है, ये जितनी भी है आपका अफ्रीकन वैली है, है ना, नील नदी की घाटी है, इन सब में जितनी भी रिफ्ट वैलियाँ जहाँ पाई जा रही हैं या दरार पाई जा रही हैं वहाँ पर ये भूकंप क्रिया सक्रिय रहती है। प्लेट विवर्तन के बाद ये सिद्ध हो गया कि विभिन्न प्लेटों के किनारों पर भूकंप की क्रियाएं होती हैं। तो वर्तमान में भूकंप की कुछ पेटियों तक विस्तृत नहीं है, वरन विश्व के सभी जगह भूकंप के झटके महसूस होने लगे। इस प्रकार उन्नीस सौ उनतीस में गेवोस्केशिया न्यू फाउंडलैंड के मध्य कैबर जलडमरू मध्य संयुक्त राज्य अमेरिका मोंटाना भूकंप, 1907 का काशीना भूकंप, उन्नीस सौ तिरानवे लातूर उस्मानाबाद का भूकंप, उन्नीस सौ सत्तानवे जबलपुर में भूकंप अप्रत्याशित थे। उन्नीस सौ तिरानवे में लातूर और किल्लारी घाटी में भूकंप आया। 2001 में गुजरात का भूकंप तीव्र झटकों से दक्षिण के दृढ़ पठारी भाग की परंपरागत अवधारणा को नष्ट कर दे रहा है।
तो ये बात अभी अब पूरी तरह समाप्त हो गई कि पृथ्वी के कुछ जो पुराने या जो बेसाल्टिक चट्टानों से निर्मित लावा निर्मित पठारी भाग है वो भूकंप के कारण से सुरक्षित नहीं। विभिन्न प्रकार के दरारों के माध्यम में प्रत्यास्थ पुनश्चलन के कारण से यहाँ पर भूकंप आते हैं। इसके बाद में अगर इनको विश्व के वितरण की दृष्टि से हम इसको देखें भूकंप का, तो मुख्य पहली जो प्रमुख पेटी है वो परिप्रशांत महासागरीय पेटी कहलाती है। जैसा कि आपको अच्छी तरह पता है कि हमने ज्वालामुखी की क्रिया के दौरान में हमने देखा देखा था कि जो रिंग ऑफ फायर है, जो अग्नि वलय है, वो भूकंप की उत्पत्ति का या भूकंप वहाँ पर सर्वाधिक रूप से उत्पन्न होते हैं। विश्व के कुल भूकंप का लगभग छियासठ प्रतिशत भूकंप परिप्रशांत महासागरीय पेटी से उत्पन्न होते हैं। इस पेटी में 80 प्रतिशत भूकंप साधारण किस्म के होते हैं, जिनका उद्गम केंद्र 90 मध्यवर्ती भूकंपों के केंद्र तथा निन्यानवे प्रतिशत भूकंपों का केंद्र गहन भूकंपों के द्वारा माना जाता है। यहाँ भूकंप के तीन आदर्श दशाएं, सागर स्थल का मिलन बिंदु, नवीन मोड़दार पर्वत श्रृंखला, ज्वालामुखी क्षेत्र तथा प्लेटों का परस्पर टकराहट ये पाया जाता है। यहाँ भूकंप के दो क्षेत्र प्रमुख प्रमुख हैं। पहला है प्रशांत महासागर का पूर्वी तट पर, उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट किनारे पर, उत्तर में अलास्का से लेकर दक्षिण में चिली तक विस्तृत है। यानी कि उत्तरी अमेरिका तथा दक्षिण अमेरिका का माउंट एरेबस जो आपका अंटार्कटिका में है, वहाँ तक की जो पूरी की पूरी श्रृंखला है, पर्वत श्रृंखला है, वो भूकंप का सर्वाधिक सक्रिय केंद्र है। इस पेटी में पनामा जल डमरू मध्य, उत्तरी मैक्सिको, दक्षिणी कैलिफोर्निया की घाटी आ जाती है, ओरेगन स्टेट आ जाता है, वॉशिंगटन वॉशिंगटन आता है, ब्रिटिश कोलंबिया के पठार हैं वो भी इसके अंतर्गत आ जाते हैं। अपवाद के तौर पर ये जो क्षेत्र है वो इसमें भूकंप रहित क्षेत्र है। दूसरी प्रमुख शाखा एशिया के कमचटका प्रायद्वीप से कुराइल द्वीप, जापान द्वीप का Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu, Philippines द्वीप होता हुआ पूर्वी द्वीप समूह में इंडोनेशिया, जावा, सुमात्रा तक पहुंचती है और भारत के जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी इसी क्षेत्र में आ जाता है और यहाँ से न्यूजीलैंड की ओर चली जाती है। इस पेटी में जापान सर्वाधिक भूकंपग्रस्त क्षेत्र है, जहाँ प्रतिवर्ष एक हज़ार से भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं, जो मध्यवर्ती या गहन भूकंप की दृष्टि से सर्वाधिक जो संख्या है वो फ्यूजी, सेंगा और कामडेक द्वीपों का त्रिकोण है, यहाँ पर सर्वाधिक भूकंप आते हैं। दूसरी प्रमुख पेटी विश्व की है वो मध्य महाद्वीपीय पेटी है। इसे भूमध्य सागरीय ट्रांस एशियाई पेटी भी कहते हैं। यह पेटी एजोस द्वीप समूह से आरंभ होकर यूरोप में आल्प्स पर्वतीय चाप को पार करती हुई एशिया के Asia Minor, Caucasus, Persia, Balochistan, Afghanistan, Himalaya, Burma, Indonesia के द्वीप तक चली जाती है। इस पेटी में विश्व के लगभग 21 प्रतिशत भूकंप आते हैं, जो मुख्यतः साधारण व मध्यवर्ती सीमा के होते हैं। गहन भूकंप की संख्या यहाँ पर कम है। हिमालय के उत्तर में इसकी प्रमुख शाखा की एक उप शाखा अलग होकर तिब्बत से होकर चीन तक चली जाती है। इनमें कुनलुन, थियानशान, शिंगलिंग पर्वतीय भागों में भूकंप सम्मिलित किए जाते हैं। भारत की भूकंप पेटी भी इसी के अंतर्गत आती है। जैसे कि आपको इस तालिका से ये पता लग रहा है कि भारत में आने वाले जो भूकंप हैं उनका विवरण इस तालिका में 2014 तक दे रखा है कि कौन-कौन से कितने हेक्टेयर पे हुए। तो ज़्यादातर जो भूकंप है वो तीव्र से विनाशकारी भूकंप के संख्या में है। एक जो 2001 में भुज अंजार अहमदाबाद में जो भूकंप आया वो विनाशकारी या प्रलयकारी भूकंप था, और उससे पहले 1938 और 1941 में ये भूकंप आए थे, जैसे कि सारणी से पता चल रहा है। तो ये भूकंप आए जाते। इसी प्रकार से अंडमान निकोबार में जो 2004 में भूकंप आया उसकी तीव्रता 9.3 थी। वो प्रलयकारी भूकंप से भी अधिक सीमा का भूकंप था, परंतु समुद्री भाग में होने के कारण से उसका तटवर्ती भागों में भी प्रभाव पड़ा, परंतु मानव के जो आंतरिक भाग है उस तक इतना ज़्यादा प्रभाव नहीं रहा। इस आधार पर हम जो मध्य महासागरीय पेटी के बाद में अगर हम इसको देखें तो तीसरी जो पेटी है वो हमारे पास में आ जाती है कि मध्य अटलांटिक पेटी आती है। मध्य अटलांटिक पेटी के अंतर्गत यह पेटी मध्य अटलांटिक कटक के सहारे उत्तर में स्पिट्स बर्जन तथा आइसलैंड द्वीप से आरंभ होकर अजॉस द्वीप, मदारी द्वीप, कवारी द्वीप, केपोर्ट द्वीपों से आगे बढ़ते हुए विषुवत रेखा पार करके पूर्व की ओर एसोसिएशन द्वीप, सेंट हेलेना द्वीपों को पार करके प्रिंस एडवर्ड द्वीपों तक फैली है। इसकी पश्चिमी शाखा सेंट हेलेना से वेस्ट इंडीज की तरफ ट्रिनिडाड, त्रियांदा कुआ, दक्षिणी जॉर्जिया व सैंडविच द्वीपों को पार करती हुई अंटार्कटिका से मिल जाती है। चौथी प्रमुख शाखा भूकंप की है वो हिंद महासागरीय शाखा है। हिंद महासागरीय शाखा मध्य अटलांटिक कटक की पूर्वी शाखा प्रिंस एडवर्ड तक समाप्त मानी जाती है और यहीं से हिंद महासागर शाखा का आरंभ माना जाता है। अगर हम इसको देखें, इसमें उत्तर पूर्व की ओर री री यूनियन द्वीप, मॉरिशस द्वीप, चागोस द्वीप, डिएगो गार्सिया होते हुए ऑस्ट्रेलिया तक जाती है। इसके बाद में पांचवी प्रमुख पेटी है वो पूर्वी मध्य अफ्रीकन पेटी है। यह पेटी स्वेज नहर से लाल सागर के सहारे इथोप इथोपिया होकर अफ्रीका की रिफ्ट घाटियों, युगांडा, तंजानिया से आगे दक्षिण में न्यासा झील को पार करके डिलोगोवा खाड़ी तक विस्तृत है तथा मेडागास्कर भी इसी पेटी में आता है। यहाँ पे जो भूकंप है विवर्तनिक कारणों से आते हैं। इसके अलावा पृथ्वी पर अन्य भागों में भी कुछ पेटियाँ हैं जो इसके अंतर्गत आती हैं। अगर हम इसको देखें तो ये कुल मिलाकर जो भूकंप के जो प्रमुख क्षेत्र हैं वो विश्व में सभी।